हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है academy24x7 के इस daily current affairs के वीडियो सेशन में। दोस्तों आज है 4 फरवरी का दिन और हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के बारे में और उन एमसीक्यूज से बनने वाले जितने भी आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनको भी हम साथ में डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो देखते समय अगर आपके मन में कोई सवाल आता है तो आप बिना किसी हेजिटेशन के आप उसको पूछ सकते हो। पहला क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, जरूर से याद रखें। हाल ही में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर चुना है, यानी कि किस शब्द को साल का शब्द चुना है, वर्ड ऑफ द ईयर चुना है। तो यह शब्द है आपका आत्मनिर्भरता, ऑप्शन बी आपका सही होगा। ठीक है, आप सभी जानते हैं कि आत्मनिर्भरता पर इस समय इंडिया पर बहुत ही ज्यादा जोर दिया जा रहा है। ठीक है ना, जो अभी आपका बजट पारित हुआ 1 फरवरी को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के द्वारा पारित किया गया, उसमें भी आत्मनिर्भर भारत के बारे में बहुत ज़्यादा बात की गई। ठीक है, जो जो आत्मनिर्भरता शब्द है इसका वर्ष 2020 में बहुत ही ज़्यादा प्रयोग किया गया, इस इसलिए ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने इसको वर्ड ऑफ द ईयर घोषित कर दिया। ठीक है, लेकिन यहीं पर एक सवाल और उठता है, क्या उठता है कि अभी कुछ दिन पहले कैम्ब्रिज कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने, जी हाँ, कैम्ब्रिज एक कैम्ब्रिज की भी एक डिक्शनरी है, उसने भी एक अपना वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया था। वो कौन सा है? वो है आपका क्वारंटीन। ठीक है, क्वारंटीन या फिर क्वारंटाइन, जो भी आप पढ़ें। ठीक है, तो इसको उसने घोषित किया था वर्ड ऑफ द ईयर. तो इसलिए कंफ्यूज नहीं होना, मैंने दोनों को बता दिया। ऑक्सफोर्ड आत्मनिर्भरता, क्वारंटीन किसने दिया है? आपका कैम्ब्रिज ने दिया है। देखिए आप याद कैसे रखेंगे, ऑक्सफोर्ड आप हिंदी में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ऑक्सफोर्ड की शुरुआत हम कैसे करते हैं, आ लिखते हैं, और आत्मनिर्भरता में भी हम आ लिखते हैं। ठीक है, हाँ, तो यानी कि ऑक्सफोर्ड का भी नाम का शुरुआत आ से होती है, बड़े आ से, और आत्मनिर्भरता की भी नाम की शुरुआत बड़े आ से होती है। इस तरीके से आप एक अपना आइडिया बना लें, ट्रिक बना लें, जिससे आपके बात दिमाग में बात रह जाए आसानी से। ठीक है, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने 2017 में आधार को वर्ड ऑफ द ईयर चुना था, और 2018 में नारी शक्ति को चुना था, और 2019 में संविधान को चुना था। ठीक है ना, याद रखें, इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है, हाल ही में महात्मा पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? कौन सा पुरस्कार? महात्मा पुरस्कार 2020 से। तो यह पुरस, इस, इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है Jindal steel and power limited के अध्यक्ष नवीन जिंदल जी को। ठीक है ना, ऑप्शन आपका डी सही होगा, नवीन जिंदल जी को यह पुरस्कार दिया गया है। किसके अध्यक्ष हैं?
Jindal steel and power limited JSPL के ये अध्यक्ष हैं वर्तमान में। अच्छा, इनको ये पुरस्कार क्यों दिया गया? क्योंकि आप सभी जानते हैं कोरोना का बहुत पिछले साल बहुत ज़्यादा असर रहा, अभी भी फिलहाल इस साल है, ठीक है। तो कोविड नाइन्टीन महामारी में इन्होंने बहुत से समुदायों को और जो लोकल बॉडीज़ हैं, ठीक है ना, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, उसको बहुत ज़्यादा सहयोग प्रदान किया। तो उनके इस मानवीय प्रयास को सराहना देने के लिए या फिर उनके सम्मानित करने के लिए उनको यह पुरस्कार दिया गया। कौन सा? महात्मा पुरस्कार 2020। इस पुरस्कार की स्थापना और गठन अमित सचदेवा ने की। किसने की? याद रखें, महात्मा पुरस्कार की स्थापना और गठन अमित सचदेवा ने किया। अमित सचदेवा को भारत का अमित सचदेवा को भारत का the CSR man of India कहा जाता है, ठीक है ना, the CSR man of India. ये सीएसआर क्या होता है? कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। एक बार मैं बता देता हूं आपको सीएसआर क्या होता है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। कोई एक बहुत ही बड़ी कंपनी, महारत्न नवरत्न कंपनी, वो क्या करती है, अपना जो उसका एक वर्ष का शुद्ध प्रॉफिट होता है उसका दो परसेंट, अपने शुद्ध प्रॉफिट का दो परसेंट सीएसआर, ठीक है, सीएसआर के कामों में खर्च करती है, यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सोशल के सोशल वेलफेयर के कामों में अपना वो दो परसेंट खर्च करती है, ठीक है ना। हाँ, तो अमित सचदेवा को the CSR man of India कहा जाता है। I hope आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो रहा है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक और शेयर जरूर से कीजिएगा। एक लाइक एक शेयर हमें मोटिवेट करता है आपके लिए लगातार बेहतर से बेहतर काम करने के लिए। तीसरा क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में किस ऐतिहासिक घटना का शताब्दी समारोह मनाया जाएगा? शताब्दी समारोह यानी कि इसके सौ वर्ष पूरे हो जाएंगे। कब पूरे हो जाएंगे? आज, यानी कि चार फरवरी को इसके सौ वर्ष पूरे हो रहे हैं। कौन सी घटना है आपकी? ये चौरी चौरा घटना है। ये कब घटना हुई आपकी? चार फरवरी दो हज़ार इक्कीस को हुई, यानी कि आज के दिन सौ साल पहले ये हुई थी चार फरवरी को, ठीक है ना। चौरी चौरा ये स्थान कहाँ है आपका, ये घटना कहाँ पर हुई? तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में आपका एक जगह पड़ती है चौरी चौरा, वहां पर यह घटना हुई थी। चलिए इसके बारे में जान लेते हैं थोड़ा, आपके इतिहास के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। करंट में भी आपका एक क्वेश्चन बन रहा है, लेकिन आपके हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो जब असहयोग आंदोलन हुआ तो उसमें जो प्रदर्शनकारी भाग ले रहे थे, उन्होंने क्या आंदोलन किया, अब प्रदर्शनकारी हैं, आंदोलन आंदोलन कर रहे हैं अपना, तो उसका एक बड़ा समूह पुलिस से जाकर के भिड़ जाता है, ठीक है ना। फिर पुलिस से भिड़ गया तो पुलिस ने जवाब में क्या गोलियां चलाई, तो जवाबी कार्रवाइयों ने प्रदर्शनकारियों पर हमला कर दिया, यानी कि उस जवाबी कार्रवाई में प्रदर्शनकारियों ने हमला कर दिया किस पर? पुलिस पर। एक पुलिस स्टेशन पर आग लगा दी, जिससे क्या हुआ, उस पुलिस स्टेशन के अंदर जितने भी सैनिक थे, लगभग बाईस पुलिसकर्मी थे, उनकी जल करके वहीं पर उनकी हत्या हो गई और इस आंदोलन में लगभग तीन नागरिक भी मारे गए थे।
ठीक है ना। तो इस घटना से क्षुब्ध होकर महात्मा गांधी जी ने अपना असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया था, ठीक है। असहयोग आंदोलन कब शुरू किया था महात्मा गांधी जी ने? 1920 में शुरू किया था और कब खत्म कर दिया? 12 फरवरी 1922 को। याद रखें, असहयोग आंदोलन कब खत्म हो गया? 12 फरवरी 1922 को। क्यों खत्म हो गया? क्योंकि 4 फरवरी को यह चौरी चौरा की घटना हो गई थी, ठीक है। यानी कि असहयोग आंदोलन और आंदोलन और चौरी चौरा घटना आपस में लिंक है, वेल कनेक्टेड है, ठीक है ना। दोनों क्वेश्चन आपके हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। I hope मैं आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं चौथे क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किसने भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनने का कीर्तिमान स्थापित किया है? जी हाँ, इनका क्या नाम है? इनका नाम है आयशा अजीज। ऑप्शन सी आपका सही होगा। आयशा अजीज भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनने का कीर्तिमान इन्होंने स्थापित किया है। मात्र ये 25 वर्ष की उम्र में पायलट बनी है, ठीक है। इनका संबंध कहाँ से है? जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश से, ठीक है ना। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश से इनका संबंध है आयशा अजीज का। 2011 में इन्होंने क्या किया था, अपना जो पायलट लाइसेंस था उनको मिल गया था 2011 में। तब ये सबसे कम उम्र की पायलट लाइसेंस छात्रा यानी कि पायलट लाइसेंस धारण करने वाली छात्रा भी बनी थी, ठीक है ना। सबसे कम उम्र में 2011 में इन्होंने अपना लाइसेंस मिल गया था इनको, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं पांचवें क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में आयुष्मान भारत का योजना, सॉरी माफी चाहूंगा, हाल ही में आयुष्मान भारत योजना का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है या फिर किसे बनाया गया है? ये हैं ट्राई, जी हाँ, ट्राई के पूर्व अध्यक्ष, telecom regulatory authority of India के पूर्व अध्यक्ष आर एस शर्मा जी को बनाया गया है, बनाया गया है। ऑप्शन सी आपका सही होगा। ये किसका स्थान लेंगे? इंदु भूषण जी का स्थान लेंगे। जी हाँ, इसके पहले यानी कि अध्यक्ष सीईओ कौन था आयुष्मान भारत योजना का? इंदु भूषण जी थे। तो अब इंदु भूषण जी का स्थान लेंगे आर एस शर्मा जी, जो कि ट्राई के पूर्व अध्यक्ष है। ये जो आपका आ, आयुष्मान भारत योजना है, इसका दूसरा नाम क्या है? प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। और इसकी शुरुआत कब की गई थी? 23 सितंबर 2018 को इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है, 23 सितंबर 2018, याद रखें, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। ट्राई के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर पी डी वघेला, ठीक है, डॉक्टर पी डी वघेला वर्तमान में ट्राई के अध्यक्ष हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, छठा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में किस भारतीय तेज गेंदबाज ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है? तो ये भारतीय तेज गेंदबाज तेज गेंदबाज हैं अशोक डिंडा। ऑप्शन सी आपका सही होगा। इन्होंने क्रिकेट के क्रिकेट से अपना संन्यास ले लिया। इन्होंने इंडिया के लिए तेरह वनडे मैच भी खेले हैं, ठीक है ना। अगर एक दिवसीय फॉर्मेट की बात करें या फिर यूं कहें कि राष्ट्रीय एक दिवसीय फॉर्मेट की बात करें तो ये ज़्यादातर इन्होंने बंगाल की टीम से खेला हुआ है, ठीक है ना। हाँ, बंगाल के बंगाल का इन्होंने प्रतिनिधित्व किया है। इन्होंने आईपीएल में भी मैच खेले हैं, जैसे कि इन्होंने कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से भी मैच खेला है, आरसीबी की तरफ से भी मैच खेला है, दिल्ली डेयरडेविल की तरफ से भी खेला है, पुणे वॉरियर्स की भी तरफ से खेला है। तो यानी कि ये विभिन्न विभिन्न टीमों से ये खेल चुके हैं आईपीएल में, ठीक है ना। तो इन्होंने अपने संन्यास की घोषणा कर दी है। अगर आप हमसे सोशल मीडिया के माध्यम से जुड़ना चाहते हैं, फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम पेज, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। सातवां क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में चर्चित अमेजन, ठीक है, बहुत फेमस, आपका बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। अमेजन का अगला सीईओ किसे नियुक्त किए जाने की घोषणा की गई है? अमेजॉन का अगला सीईओ किसे नियुक्त किए जाने की घोषणा की गई है? तो अमेजॉन का अभी वर्तमान में सीईओ कौन है? ये हैं आपके जेफ बेजोस। लेकिन अब इनका स्थान कौन लेगा? इनके, इनका स्थान लेंगे एंडी जेसी। ऑप्शन ए आपका सही होगा। एंडी जेसी एक जुलाई से इस पद को संभालेंगे। किस पद को? अमेजॉन के सीईओ का पद संभालेंगे, ठीक है ना। अभी एंडी जेसी किस पद पर हैं? अमेजन के, अमेजॉन के वेब सर्विस के मुख्य कार्यकारी के रूप में ये नियुक्त हैं अभी वर्तमान में, लेकिन एक जुलाई से ये सीईओ बन जाएंगे अमेजॉन की। बात करते हैं अमेजॉन की, तो इसकी स्थापना पाँच जुलाई nineteen ninety four, उन्नीस सौ चौरानवे को की गई थी, ठीक है ना। कब की गई? उन्नीस सौ चौरानवे को की गई, लगभग सत्ताईस साल पहले। इसका हेडक्वार्टर है सिएटल वॉशिंगटन डीसी। कहां पर? सिएटल वॉशिंगटन डीसी में इसका स्थाप-, हेडक्वार्टर है अमेजॉन का। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप सभी जानते हैं ई कॉमर्स साइट है कौन सी? अमेजॉन। चलिए आगे बढ़ते हैं, आठवां क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में चर्चित भारत के पहले अपंग क्लिनिक का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो इसका शुभारंभ किया गया है पंजाब की राजधानी, हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ में। ऑप्शन बी आपका सही होगा। क्यों इसको स्थापित किया गया है? तो इसका उद्देश्य महत्वपूर्ण समन्वय के साथ एक ही जगह पर, एक ही जगह पर बहुत सारी सेवाएं प्रदान करके अपंग रोगी देखभाल में सुधार करना, ठीक है। बढ़ते हैं नौवें क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में चर्चित नीतीश सिंह ने किलिमंजारो चोटी में राष्ट्रीय झंडा फहराया, इनका संबंध किस राज्य से? आप सभी जानते हैं कि किलिमंजारो कहाँ पर है। ये अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। अफ्रीका महाद्वीप का ये सबसे ऊंचा पर्वत है जहां पर उन्होंने अपना राष्ट्रीय झंडा फहराया, इंडिया का झंडा फहराया। इसकी ऊंचाई है पाँच हजार नौ सौ, सॉरी, पाँच हजार आठ सौ पंचानवे metre, five, five thousand eight hundred ninety five metre, ठीक है ना। ये कहाँ है आपकी, अगर पूरे अफ्रीका महाद्वीप में बात करें किस देश में, तो तंजानिया में। कहाँ पर? तंजानिया में, ठीक है ना। तो इनका संबंध है उत्तर प्रदेश से। ऑप्शन ए आपका सही होगा, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले से इनका संबंध है। किसका नाम जरूर याद रखना है? नीतीश सिंह का। इन्होंने कहाँ झंडा फहराया? किलिमंजारो।
ठीक है, हाँ तंजानिया में है आपकी। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। आज के वीडियो में नौ ही क्वेश्चन थे, अब ले लेते हैं कल के क्वेश्चन का जवाब। मैंने आपसे कल पूछा था कि हाल ही में चर्चित किस देश में एक साल के लिए आपातकाल की घोषणा की गई, की गई है, यानी कि सैन्य शासन लागू कर दिया गया है, तो ये देश है म्यांमार। ठीक है, यहाँ पर सैन्य शासन लागू कर दिया गया है एक साल के लिए। ठीक है, अब उपराष्ट्रपति को कार-, कार्यवाहक राष्ट्रपति बना दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब ले लेते हैं क्वेश्चन ऑफ the day. इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। हाल ही में आयोजित सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी को किसने जीता है? चार ऑप्शन है आपके पास, इनमें से जो भी आपको ऑप्शन कट लगता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी हमें जरूर से बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा। और अगर आप यहाँ तक आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से जाना है, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करना है, जिससे आप कोई भी वीडियो आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना कर सके। अभी यहाँ पर आपको दो वीडियोस दिखेंगे तो उन पर भी क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। ठीक है ना। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।